Morning fifth class, take out your Hindi व्याकरण बुक, चैप्टर एट उपसर्ग। उपसर्ग दो शब्दों से मिलकर बना है, उप प्लस सर्ग। उप उप का अर्थ है समीप और सर्ग का अर्थ है सृष्टि करना, अर्थात नए अर्थ वाला शब्द बनाना। इस प्रकार उपसर्ग किसी शब्द से जुड़कर नए अर्थ वाले शब्द का निर्माण करता है, जैसे कि उप जमाकार उपकार, आ जमा गगन गमन आगमन, वी जमा नाश विनाश। दिए गए उदाहरणों में उपसर्ग उप आ वी के मिलने से नए अर्थ वाले शब्द का निर्माण हुआ है। निम्नलिखित उपसर्गों निम्नलिखित उपसर्गों बनाए गए शब्दों को ध्यानपूर्वक पढ़िए और समझिए। अ से क्या होगा? अजर, अमर, अथा, अमूर्त, अज्ञान। आ से आजीवन, आगमन, आजन्म, आदान। अन, अनपढ़, अनजान, अनगणित, अनगिनत, अन, अनभन। अनु से अनुज, अनुगमन, अनुकरण, अनु, अनुराग। अप से अपयश, अपमान, अपशब्द, अपहरण। उप से उपग्रह, उपप्रधान, उपदेश, उपकार। नी से निबल, निडर, निवेदन, निवास। निर से निर्बल, निर्भय, निर्मल, निर्बल, निर्वासन। नि से निश्चल, निश्चल, निष्फल, निष्कासन। दुर से दुर्गम, दुर्दशा, दुराचार, दुरुपयोग। दुस से दुष्कर, दुष्कर्म, दुस्साहस, दुष्प्रचार। आपको समझ आ गए होंगे। अब इसकी एक्सरसाइज करेंगे हम। उपसर्ग किसी शब्द में किस स्थान पर जोड़े जाते हैं? उपसर्ग किसी शब्द के आगे जोड़े जाते हैं। किसी शब्द में उपसर्ग जोड़ने का, जोड़ने पर क्या होता है? किसी शब्द में उपसर्ग जोड़ने पर नए अर्थ वाला शब्द बनता है। किन्हीं चार उपसर्गों के नाम लिखिए। अ, आ, अन, अनु। निम्नलिखित शब्दों में से मूल शब्द व उपसर्ग को अलग अलग कीजिए। पराजय, जय तो मूल शब्द है और इधर उपसर्ग परा है। सुमार्ग, मार्ग, मार्ग जो है मूल शब्द, उपसर्ग सु है। आहार, मूल शब्द आहार, मूल शब्द हार और उपसर्ग आ। प्रतिदिन मूल शब्द दिन है और उपसर्ग प्रति। निम्नलिखित शब्दों में से मूल शब्द और, और उपसर्ग को अलग अलग कीजिए। अज्ञान, ज्ञान और अ। विदेश, देश, वी. अपमान, मान, अप। प्रचार, चार, प्र। तो ये तो सब उपसर्ग हैं बेटा और ये सब मूल शब्द हैं।
निम्नलिखित शब्दों में से मूल शब्द व उपसर्ग को अलग अलग कीजिए। इधर तो आपके मूल शब्द हैं और इधर उपसर्ग हैं। खुश दिल, दिल खुश। दुर्गम, गम, मूल शब्द है गम और उपसर्ग है दुर। दुस्साहस, साहस तो है मूल शब्द और दुस क्या है? उपसर्ग। पराजय, जय है मूल शब्द और उपसर्ग है परा। शब्द से पहले दुर जोड़कर नए शब्द बनाओ तो ये दुर्जन, दुर्बल, दुर्गम, दुर्लभ, ठीक है। नीचे दिए गए शब्दों के आगे अ जोड़कर नए शब्द बनाओ। असत्य, सत्य, असत्य, न्याय, अन्याय, नाथ, अनाथ, संभव, असंभव। नीचे दिए गए शब्दों के आगे निर उपसर्ग लगाकर नए शब्द बनाइए। निरपराध, <clears throat> आधार, निराधार, आश्रय, निराश्रय, अक्षर, निरक्षर। दिए गए शब्दों के आगे अन जोड़कर नए शब्द बनाओ। आचार, अनाचार, उपयोगी, अनुपयोगी, आवश्यक, अनावश्यक, इच्छा, अनिच्छा। अब सहाय शब्द के आगे अ जोड़ने से असहाय बना। इस तरह से नीचे दिए गए शब्दों के आगे अ जोड़कर नए शब्द बनाओ। पार, अपार, सहनीय, असहनीय, समर्थ, असमर्थ, नाथ, अनाथ, कारण, कारण, अकारण, प्रसन्न, अप्रसन्न। इसके बाद निम्नलिखित उपसर्गों से दो दो शब्द बनाइए। अवगुण, अव से अवगुण, अवरोध, अध से अधमरा, अधपका, आ से आजीवन, आगमन, पर से परदादा, परदेश, परदेश, स्व से स्वदेश, स्वपन। ये क्या है? स्वप्न। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द परा उपसर्ग से नहीं बना है? पराक्रम, पराजय, परामर्श और परास्त बने, परास्त बना है। किसी शब्द में आप स्वर्ग का उपयोग नहीं हुआ है? अवस्था। पराजय शब्द में उपसर्ग है परा। नीचे दिए गए शब्दों में सही उपसर्ग वाले शब्द चुनिए। अप, अति, कु और इसमें है बद। निम्नलिखित निम्नलिखित उपसर्गों से बने सही शब्द विकल्पों में से चुनिए। उत का है उत्कर्ष, कु का है कुपुत्र, ना का है नालायक और निर का है निर्बल। तो बेटा ये हमने एट चैप्टर कंप्लीट कर लिया। आप इसको नोटबुक में इसकी एक्सरसाइज लिखेंगे और इसको लर्न करेंगे। ओके।